दोस्तों सात आठ महीने पहले मैंने ये 14 inch MacBook Pro M2 Pro purchase की थी। इसे मैंने मेरी पुरानी 13 इंच MacBook Pro M1 को सेल करके परचेज किया था। और वैसे अभी तो M3 Pro model भी आ चुका है, पर नया मॉडल आ चुका है, इसका मतलब ये नहीं है कि पुराना मॉडल अब कोई भी काम का नहीं रहा है। आज ये चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अब ये 14 इंच M2 Pro MacBook कैसी चलती है और मुझे मेरी 13 इंच MacBook Pro M1 से इसमें कितना डिफरेंस फील होता है। अगर आप नई M3 chip वाली MacBook भी परचेज करने की सोच रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके काफी काम आने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपके साथ MacBook की कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करूंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप MacBook के फर्स्ट टाइम बायर है तो सबसे पहले मैं आपकी M1, M2 और M3 chip की कंफ्यूजन को दूर कर देता हूं, जिससे आपको आगे वीडियो में दिक्कत नहीं आएगी। 2020 से पहले एप्पल अपनी मैकबुक्स में इंटेल के प्रोसेसर्स यूज करता था, जैसे विंडोज और बाकी लैपटॉप्स यूज करते हैं। पर एप्पल आईफोन में काफी टाइम से अपनी खुद की चिप्स यूज कर रहा है और इस चीज में इन्हें काफी एक्सपीरियंस भी है। तो एप्पल ने 2020 में डिसाइड किया कि वो MacBook में भी अपनी खुद की चिप्स यूज करेंगे और ये डिसीजन काफी सक्सेसफुल भी रहा, जिसके कारण MacBook की परफॉर्मेंस तो इंप्रूव हुई, पर जो सीपीयू की परफॉर्मेंस पर वोट थी वो भी काफी अच्छी थी, जिसके कारण बैटरी बैकअप में भी काफी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट हुआ। सबसे पहले M1 chip आई, जिसमें चार मॉडल्स थे, M1, M1 Pro, M1 Max और M1 Ultra। इसमें M1 जो है वो बेस मॉडल है। इसके बाद M2 family आई, फिर M3 और अभी M4 family की M4 chip आ चुकी है और जो बाकी के मॉडल्स है वो इस साल के एंड तक रिलीज हो जाएंगे। अब जो मेरे पास ये MacBook Pro है, इसमें M2 family की M2 Pro chip है। सबसे पहले इसकी डिजाइन की बात करते हैं। 14 और 16 इंच में एप्पल ने नई डिजाइन निकाली थी और मुझे पर्सनली ये डिजाइन काफी ज्यादा अच्छी लगती है। मेरे पास ये MacBook Pro सिल्वर कलर में है, यहाँ बीच में एप्पल का लोगो दे रखा है और इसकी पूरी बॉडी 100% रिसाइकिल्ड एल्यूमिनियम से बनी है, जिसके कारण ये दिखने में काफी प्रीमियम लुक देती है। बाकी चारों तरफ इसके एजेस को हल्का सा कर्व किया गया है, जिसके कारण MacBook हाथ में पकड़ने में काफी स्मूथ लगती है। बैक साइड में या बीच में एल्यूमिनियम के अंदर MacBook Pro एनग्रेव किया गया है। पहले MacBook Pro डिस्प्ले के नीचे लिखा हुआ आता था। बाकी चारों तरफ रबड़ के लेग्स दिए गए हैं, जिसके कारण टेबल पर इसकी काफी अच्छी ग्रिप बनती है। ऊपर की तरफ हिंज के नीचे एयर वेंट दिए गए हैं, जिसमें एक तरफ से हवा अंदर जाती है और दूसरी तरफ से गर्म हवा बाहर निकलती है। और मोस्टली टास्क में तो इन फैंस की जरूरत ही नहीं पड़ती है। इनको चलाने के लिए आपको MacBook में बहुत हैवी टास्क करना पड़ेगा तभी चलेंगे, और चल भी गए तो बिल्कुल भी नॉइस नहीं करते हैं। बीच में जब MacBook Pro की नई डिजाइन आई थी तो एप्पल ने सभी पोर्ट्स को हटा दिया था, सिर्फ दो USB-C port और एक हेडफोन जैक आता था, और जो मैगसेफ चार्जिंग पोर्ट था वो भी एप्पल ने हटा दिया था, जो MacBook में काफी टाइम से था। पर बाद में ये चीज एप्पल को जाके रियलाइज हुई और जब MacBook Pro के 14 और 16 इंच के नए मॉडल्स आए तो उसमें एप्पल ने इन सभी पोर्ट्स को दे दिया। जैसे राइट साइड में एक HDMI पोर्ट दिया गया है, फिर एक यूएसबी सी पोर्ट और एक micro S D X C card slot है। लेफ्ट साइड में एक मैगसेफ थ्री चार्जिंग पोर्ट, फिर दो यूएसबी सी पोर्ट और एक 3.5 पॉइंट mm हेडफोन जैक दिया गया है, जिसका यूज करके आप हाई इंपीडेंस हेडफोन्स को कनेक्ट कर सकते हैं। macbook pro 14 इंच में टोटल तीन यूएसबी सी पोर्ट है और तीनों यूएसबी सी पोर्ट थंडरबोल्ट 4 के सपोर्ट के साथ आते हैं। तो इनका यूज करके आप macbook को चार्ज भी कर सकते हैं, एक्सटर्नल डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हैं या फिर डाटा ट्रांसफर भी कर सकते हैं। थंडरबोल्ट 4 के कारण इनसे आपको 40 जीबी पर सेकंड तक की डाटा ट्रांसफर रेट मिल सकती है, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी डाटा ट्रांसफर स्पीड है। मुझे macbook का मैगसेफ पोर्ट बहुत अच्छा लगता है। इसका जो कनेक्टर है ये मैग्नेट के थ्रू चार्जिंग केबल को कनेक्ट करता है और फिर macbook चार्ज होने लग जाती है। चार्जिंग के टाइम इसमें एम्बर कलर शो होता है और फुल चार्ज होने के बाद ये लाइट ग्रीन हो जाती है। इस केबल को आप डायरेक्ट सीधा खींचकर बाहर नहीं निकाल सकते हैं। इसे निकालने की एक ट्रिक है, इसके लिए आपको इस कनेक्टर को ऊपर या फिर नीचे की तरफ पुल करना होता है। 14 इंच macbook pro साइड से 0.6 इंच थिक है और इसका वेट एक किलो साठ ग्राम है। यहाँ फ्रंट साइड में कटआउट दिया गया है जहां से आप macbook की लिड को ओपन कर सकते हैं। macbook की मुझे एक चीज बहुत ज्यादा अच्छी लगती है कि जो इसका हिंज होता है वो इतना स्मूथ होता है कि आप एक हाथ से इसकी लिड को ओपन कर सकते हैं। macbook के अंदर की तरफ का ये पूरा एनक्लोजर एल्यूमिनियम यूनिबॉडी से बना होता है, मतलब ये एल्यूमिनियम की सिंगल शीट से बनता है, जिसके कारण ये काफी स्ट्रॉन्ग तो होता ही है पर साथ ही साथ ये काफी लाइट वेट भी हो जाता है। बाकी यहाँ इसका कीबोर्ड दे रखा है जिसे एप्पल मैजिक कीबोर्ड कहता है। 14 और 16 इंच macbook pro में कीबोर्ड की कीज तो ब्लैक है ही, पर जो इनका बैकग्राउंड है ये भी ब्लैक आता है, जिसके कारण कीबोर्ड दिखने में काफी अच्छा लुक देता है। ऊपर की तरफ कॉर्नर में पावर बटन है जिसमें इसकी टच आईडी है जो एक फिंगरप्रिंट सेंसर है और ये फिंगरप्रिंट सेंसर बहुत ही ज्यादा फास्ट है। इसका यूज करके आप इंस्टेंटली macbook को अनलॉक कर सकते हैं। बाकी एक बैकलिट कीबोर्ड है, मतलब इसमें सभी कीज की अपनी एक लाइट है और ये कीबोर्ड macbook के एम्बिएंट लाइट सेंसर का यूज करके इन कीज की ब्राइटनेस को ऑटोमेटिकली आपके आसपास की लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से एडजस्ट करता है। तो आप इस कीबोर्ड को बिल्कुल अंधेरे में भी बिना कोई दिक्कत के यूज कर सकते हैं। बाकी कीबोर्ड की कीज का ट्रेवल मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगता है और जब आप इस कीबोर्ड के साथ टाइपिंग करते हैं तो इसकी कीज काफी रिस्पॉन्सिव लगती है और टाइपिंग करते वक्त आपको यहाँ नीचे काफी अच्छा हैंडरेस्ट भी मिल जाता है। कीबोर्ड के साइड में दोनों तरफ स्पीकर ग्रिल दी गई है और नीचे भी दोनों तरफ स्पीकर के वेंट दे रखे हैं। यहाँ नीचे काफी बड़ा ट्रैक पैड दिया गया है। बाकी लैपटॉप्स में ट्रैक पैड यूज करना एक नाइटमेयर लगता है, पर इसका जो ट्रैक पैड है एक तो साइज में काफी बड़ा है और दूसरा जैसे फोन की डिस्प्ले चलने में स्मूथ लगती है वैसे इसका ट्रैक पैड चलने में स्मूथ लगता है। तो इस ट्रैक पैड के साथ macbook को चलाने का नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस रहता है। एप्पल इस ट्रैक पैड को फोर्स टच ट्रैक पैड कहता है क्योंकि इस ट्रैक पैड में एक्चुअल में कोई बटन नहीं है, पर जब आप इसे प्रेस करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आप कोई बटन को प्रेस कर रहे हैं, क्योंकि इसके नीचे एप्पल का टैप्टिक इंजन है जो कई तरह की अलग अलग वाइब्रेशंस को प्रोड्यूस कर सकता है और जब आप इसे जोर से प्रेस करते हैं तो आपको लगता है कि आप बटन प्रेस कर रहे हैं। macbook को कैसे यूज करते हैं इसके बारे में मैंने एक पूरी सेपरेट डिटेल वीडियो बना रखी है, अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर मैंने लिंक दे रखी है। ऊपर की तरफ 14.2 इंच की डिस्प्ले दी गई है जिसका 3024 बाई 1964 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन है, 254 पिक्सल्स पर इंच डेंसिटी के साथ। 13 इंच macbook pro में बेजल्स काफी ज्यादा आती थी, पर इसमें आप देख सकते हैं चारों तरफ काफी कम बेजल्स दी गई है।
जिसके कारण इसके डिस्प्ले दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और कम बेजल्स के कारण ऊपर इतनी ज़्यादा जगह नहीं है तो कैमरा और सेंसर्स के लिए यहाँ बीच में अलग से नोच दी गई है। इसमें फुल एचडी कैमरा दिया गया है, जिसकी क्वालिटी वीडियो कॉलिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छी है। MacBook की डिस्प्ले स्टार्टिंग से ही बहुत ज़्यादा अच्छी रही है। इनकी पिक्सल डेंसिटी और कलर रेंडरिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, पर macbook pro के जो ये नए 14 और 16 इंच के मॉडल्स है, इनमें एप्पल की नई लिक्विड रेटिना एक्सडीआर डिस्प्ले है। ये एलसीडी है जो आईपीएस और इन प्लेन स्विचिंग टेक्नोलॉजी का यूज़ करती है और इस एक्सडीआर डिस्प्ले में कई सारी मिनी एलईडी लाइट का यूज़ किया जाता है, जो जोन्स में ग्रुप की जाती है और इन्हें इंडिविजुअली कंट्रोल किया जा सकता है, जिसके कारण इस macbook pro में वन मिलियन इस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशियो आता है, जो कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कॉन्ट्रास्ट रेशियो है। इसका मतलब डिस्प्ले में ब्राइट एरिया ज़्यादा ब्राइट दिखते हैं और ब्लैक एरिया ज़्यादा डार्क दिखते हैं, जिसके कारण इस डिस्प्ले में डीप ब्लैक कलर्स देखने को मिलते हैं और कलर्स पहले के मुकाबले में काफ़ी वाइब्रेंट और रिच लगते हैं। ये एक्सडीआर डिस्प्ले हज़ार निट्स की फुल स्क्रीन ब्राइटनेस को सस्टेन करके रख सकती है और एचडीआर सपोर्ट के साथ आती है। एचडीआर कंटेंट में आपको 1600 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, जो बहुत ही अच्छा ब्राइटनेस लेवल है। मेरी पुरानी 13 इंच macbook pro में एचडीआर सपोर्ट नहीं था तो एचडीआर कंटेंट देखने में अलग नहीं लगता था, पर इस macbook pro में जब मैं एचडीआर कंटेंट देखता हूँ तो अलग ही मजा आता है। जो हाईलाइट और कलर्स होते हैं वो रियल लाइफ की तरह पॉप करते हैं और क्योंकि इसकी एलईडीज को इंडिविजुअली डिम किया जा सकता है तो जितने एरिया में ये एचडीआर वीडियो चल रही है, यहाँ की ब्राइटनेस और हाई डायनेमिक रेंज बाकी की डिस्प्ले से अलग है। ये एरिया बाकी की डिस्प्ले से ज़्यादा ब्राइट दिख रहा है, जो शायद आपको कैमरा में पता नहीं लगेगा, पर इसे आप एक्चुअल में एक्सपीरियंस करेंगे तो मजा आ जाएगा। बाकी आप इसके डिस्प्ले को बिल्कुल पास से भी देखते हैं तो भी इसकी डिस्प्ले पिक्सलेटेड नहीं लगती है। इसके अलावा नई लिक्विड रेटिना एक्सडीआर डिस्प्ले एप्पल की प्रोमोशन टेक्नोलॉजी के साथ आती है, मतलब इसके डिस्प्ले में आपको 120 हर्ट्ज की अडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिलती है, जो कंटेंट के हिसाब से अपनी रिफ्रेश रेट को एडजस्ट करती है। और 60 हर्ट्ज के डिस्प्ले को चलाने के बाद जब मैंने इस डिस्प्ले को चलाया था तो मुझे बहुत ज्यादा स्मूथ लगी थी। तो बेस्ट डिस्प्ले आपको 14 इंच macbook pro में दी गई है। डिस्प्ले की तो हमने बात कर ली, पर डिस्प्ले अच्छी हो और स्पीकर अच्छे ना हो तो मजा नहीं आता है। पर जो स्पीकर क्वालिटी इस macbook pro की है, वैसी स्पीकर क्वालिटी अभी तक मैंने दूसरे लैपटॉप में एक्सपीरियंस नहीं की है। अब आप सोचेंगे मैं कुछ ज्यादा ही तारीफ कर रहा हूँ, बट एक्चुअल में ये मशीन तारीफ के लायक है। इसमें high fidelity six speaker sound system दिया गया है, जो फोर्स कैंसिलिंग वूफर के साथ आता है और इन स्पीकर्स में स्पेशल ऑडियो का सपोर्ट भी दिया गया है। तो जब आप इस macbook में मूवीज देखते हैं या फिर म्यूजिक सुनते हैं तो आपको बिल्कुल सराउंड साउंड सुनाई देता है और ऐसे लगता है जैसे आवाज़ आपके चारों तरफ से आ रही है। इसमें ऊपर भी दोनों तरफ स्पीकर ग्रिल दी गई है और नीचे भी दोनों तरफ स्पीकर के लिए वेंट दिए गए हैं, जिसके कारण सराउंड साउंड जनरेट हो पाता है। स्पीकर की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर है और एक एक बीट ऐसे सुनाई देती है जैसे इंस्ट्रूमेंट आपके सामने ही बज रहे हैं और बेस भी काफ़ी ज़्यादा डीप है।
इसकी स्पीकर क्वालिटी तो अच्छी है, पर एप्पल ने माइक्रोफोन क्वालिटी में भी कोई कसर नहीं छोड़ी है। इसमें स्टूडियो क्वालिटी के थ्री माइक एरे मिलते हैं, जो high signal to noise ratio और डायरेक्शनल बीम फॉर्मिंग के साथ आते हैं। सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो बिल्कुल स्टूडियो क्वालिटी के इसमें माइक दिए गए हैं। इससे जब आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे आप किसी स्टूडियो में अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये जो अभी आप आवाज़ सुन रहे हैं, ये मैंने इस macbook pro के थ्री माइक एरे से रिकॉर्ड की है। आप आवाज़ सुनते ही इसकी माइक क्वालिटी का आइडिया लगा सकते हैं। जब आप macbook के डिस्प्ले को बंद करते हैं तो इसकी डिस्प्ले और कीबोर्ड के बीच में जो गैप होता है ये काफ़ी कम होता है। तो अगर आप इसे किसी बैग में रखते हैं जिसमें ऑलरेडी पहले से काफ़ी सामान है, या फिर अगर आप इसके ऊपर कोई बुक या हैवी आइटम रखते हैं तो ये जो गैप होता है काफ़ी कम हो जाता है और डिस्प्ले और कीबोर्ड आपस में चिपक जाते हैं। और अगर कीबोर्ड पर आपके ऑयल या फिर कोई डस्ट लगा हो तो कीबोर्ड का निशान डिस्प्ले पर छप जाता है और अगर आप ये बार बार रिपीट करते हैं तो ये निशान परमानेंट हो जाता है। अगर आप इसे अवॉइड करना चाहते हैं तो आप इसके डिस्प्ले पर एक स्क्रीन प्रोटेक्टर यूज कर सकते हैं और स्क्रीन प्रोटेक्टर भी आपको स्लिम यूज करना चाहिए। बाकी अगर आप macbook के कीबोर्ड पर कवर लगाने की सोच रहे हैं तो आपको कवर बिल्कुल भी यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो गैप होता है पहले ही काफ़ी कम होता है। अगर आप इस पर कीबोर्ड कवर लगा देंगे तो ये गैप और भी कम हो जाता है। और कीबोर्ड कवर जो होते हैं वो सिलिकॉन से बने हैं, तो ये फिंगरप्रिंट ऑयल और डस्ट को काफ़ी अट्रैक्ट करते हैं। मैं मेरे macbook पर ना तो स्क्रीन प्रोटेक्टर यूज़ करता हूँ और ना ही मैंने इस पर कोई कीबोर्ड कवर लगा रखा है। और अगर आप इसके डिस्प्ले देखेंगे तो इस पर ना ही तो कोई स्क्रैच है और ना ही इस पर कीबोर्ड का निशान है। और इसका कारण है कि मैं डिस्प्ले और कीबोर्ड के बीच में एक Microfibre Cloth का यूज़ करता हूँ। तो जैसे ही मेरा काम खत्म हो जाता है तो मैं इसके कीबोर्ड पर Microfibre Cloth को रखकर इसके डिस्प्ले को बंद कर देता हूँ, जिसके कारण बीच में सेपरेशन बन जाती है और डिस्प्ले और कीबोर्ड आपस में टच नहीं करते हैं। तो मेरे हिसाब से बेस्ट तरीका है, क्योंकि स्क्रीन प्रोटेक्टर भी आपको इस पर लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि macbook की डिस्प्ले टच डिस्प्ले तो होती नहीं है कि आप इस पर बार बार टच करेंगे और इस पर फिंगरप्रिंट निशान आ जाएंगे या फिर स्क्रैचेस लगेंगे। तो आप सबसे बेस्ट है एक Microfibre Cloth यूज़ कर सकते हैं और Microfibre Cloth भी आपको पतला वाला यूज़ करना है। और जब मेरे macbook के कीबोर्ड पर ऑयल या डस्ट इकट्ठा हो जाता है तो इसे क्लीन करने के लिए मैं डब्ल्यू डी फोर्टी का कॉन्टैक्ट क्लीनर यूज़ करता हूँ। इसे यूज़ करना काफ़ी ईजी है, आपको बस इसे Microfibre Cloth पर स्प्रे करना है और फिर आप कीबोर्ड को साफ कर सकते हैं। इसके बाद आपके लैपटॉप को कीबोर्ड बिल्कुल ब्रांड न्यू लैपटॉप की तरह चमकने लग जाएगा। अब इसकी बाहर की प्रोटेक्शन की बात करें तो आप इसे स्टोर करने के लिए एक स्लीव ले सकते हैं जिसमें आप स्लाइड करके इस macbook को डाल सकते हैं। जैसे मेरे पास ये Bellroy की स्लीव है, या फिर आप कम रेट में एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो आप इस कवर को परचेस कर सकते हैं। इस कवर के साइड में जिप दी गई है जिसे खोल कर आप इसे ओपन कर सकते हैं। अंदर की तरफ इसमें आपको स्लीव दी गई है जिसमें आप macbook को स्लाइड करके रख सकते हैं। ऊपर और नीचे आपको काफी अच्छी पैडिंग भी दी गई है, तो इस कवर के साथ अगर आपकी macbook गिरती भी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। बाकी जो macbook की बॉडी है वो एल्यूमिनियम से बनी है जो काफी स्ट्रॉन्ग होता है, पर रेगुलर यूज आप इसे करते हैं तो थोड़े बहुत इस पर स्क्रैचेस आ जाते हैं। अगर आप इन स्क्रैचेस को अवॉइड करना चाहते हैं तो आप स्किन्स का यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने इसके लिए Gadgetshieldz की स्किन मंगाई है। वैसे तो मेरे macbook पर अभी कोई भी स्क्रैच नहीं है, पर मैं थोड़ा सा नया लुक ट्राई करना चाहता था तो मैंने व्हाइट कलर की स्किन मंगाई है। बिल्कुल पतली टेप की तरह होती है, आप इसे काफ़ी इजीली लगा सकते हैं और लगाने के बाद आपको बिल्कुल भी फील नहीं होता है कि आपने इसके ऊपर कुछ लगा रखा है। तो एक्सटर्नल प्रोटेक्शन के लिए स्किन्स भी काफ़ी अच्छी रहती है और इन सभी प्रोडक्ट्स की लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है, आप वहां जाकर इन्हें परचेज कर सकते हैं। परफॉर्मेंस की बात करूं तो परफॉर्मेंस वाइज तो मुझे M1 chip में भी कोई दिक्कत नहीं आ रही थी। उसमें मैं 4K video काफ़ी स्मूथली एडिट कर पा रहा था और सब कुछ बिल्कुल स्मूथली चलता था। पर वो बेस मॉडल था तो उसमें आठ जी बी रैम थी जो 4K multi layer editing के लिए कम पड़ती थी। तो जब मैंने MacBook Pro M2 Pro ली तो इसके बेस मॉडल में ही मुझे सोलह जी बी रैम और पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी और साथ ही साथ मुझे उससे भी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिल गई। इस macbook pro में M2 Pro का बेस मॉडल है तो इसमें 10 कोर का सीपीयू है जिसमें 6 परफॉर्मेंस कोर है और 4 हाई एफिशिएंसी कोर्स है। आप चाहें तो अपग्रेड करा के इसमें 12 कोर का सीपीयू भी ले सकते हैं। इसके अलावा M2 Pro में 16 कोर का जीपीयू है और 16 कोर का न्यूरल इंजन है। रैम भी इसी चिप में इनबिल्ट होती है जिसे एप्पल यूनिफाइड मेमोरी कहता है, जिसके कारण इसमें दो सौ जीबी पर सेकंड की मेमोरी बैंडविड्थ मिलती है। तो जब भी प्रोसेसर को मेमोरी की जरूरत पड़ती है तो यूनिफाइड मेमोरी के कारण प्रोसेसर हाथों हाथ रैम को एक्सेस कर पाता है। और बहुत से कारणों में से ये एक कारण है कि एप्पल की चिप्स की परफॉर्मेंस इंटेल की चिप्स के मुकाबले में ज़्यादा बेटर आती है। एप्पल की फास्ट यूनिफाइड मेमोरी और कस्टम प्रोसेसर के कारण जब आप macbook की लिड को ओपन करते हैं तो स्मार्टफोन की डिस्प्ले की तरह इसकी डिस्प्ले भी इंस्टेंट ऑन हो जाती है। मुझे याद है जब मैं विंडोज़ लैपटॉप यूज़ करता था तो मेरा काम खत्म होने के बाद मैं लैपटॉप को शट डाउन करके रखता था क्योंकि बैटरी काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम होती थी। पर macbook को आप बिल्कुल एक स्मार्टफोन की तरह यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर आपका काम हो गया है तो आप इसके लिड को बंद करके स्मार्टफोन की तरह लॉक करके रख सकते हैं। आपको बार बार इसे शट डाउन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि जब इसकी लिड बंद होती है तो बैटरी ना के बराबर जाती है। अब आपको इसे दोबारा यूज़ करना है तो आप इसके लिड को ओपन करके इसे इंस्टेंटली यूज़ कर सकते हैं। एक परसेंट भी लैग नहीं आता है। बिल्कुल जैसे आप अपने स्मार्टफोन की डिस्प्ले को ऑन करके अनलॉक करते हैं, सेम वैसे इसके साथ लगता है। ये इस macbook pro के गीकबेंच 6 ऐप के सीपीयू और जीपीयू बेंचमार्क स्कोर्स है और ये मेरी पुरानी 13 inch MacBook Pro M1 के बेंचमार्क स्कोर्स है। सीपीयू स्कोर्स में आप देख सकते हैं सिंगल कोर में ज़्यादा फर्क नहीं है, पर मल्टी कोर स्कोर्स में फर्क है क्योंकि M2 Pro में नंबर ऑफ कोर्स ज़्यादा है और ये पावरफुल भी है। बाकी M2 Pro का जो जीपीयू है वो M1 से काफ़ी पावरफुल है और इसका फर्क आप स्कोर्स में भी देख सकते हैं। M2 Pro के जीपीयू स्कोर्स M1 से लगभग ढाई गुना ज़्यादा है, तो इन स्कोर्स को आप देखकर परफॉर्मेंस का एक आइडिया लगा सकते हैं। ये मेरा S24 review video का पूरा 4K project है। इसकी टाइमलाइन में आप देख सकते हैं काफी सारी लेयर्स है और मैं इस टाइमलाइन में बिल्कुल मक्खन की तरह नेविगेट कर पा रहा हूँ। एक परसेंट भी लैग नहीं है और स्पेस की को प्रेस करके मैं डायरेक्ट इस प्रोजेक्ट को बिना एक्सपोर्ट करे ऊपर वाली विंडो में फुल क्वालिटी के साथ प्ले कर सकता हूँ, जो कि बिल्कुल भी लैग नहीं कर रही है।
दोस्तों आज आपको दिखाने के लिए मेरे पास ये एस ट्वेंटी फोर है और इस फ़ोन को यूज़ करते ही मुझे लगभग डेढ़ महीना हो चुका है और अब इसके अंदर मैं।
ये पूरी वीडियो लगभग 20 मिनट की थी और जब मैंने इसे एक्सपोर्ट किया तो सिर्फ 12 से 13 मिनट में एक्सपोर्ट हो गई थी। macbook में आप गेम्स भी खेल सकते हैं, काफ़ी अच्छी चलती है, पर ये गेम्स के लिए प्रेफर नहीं की जाती है क्योंकि जो मोस्टली पॉपुलर गेम्स आती है वो विंडोज़ पीसी या प्ले स्टेशन के लिए रिलीज होती है, जैसे जी टी ए अभी तक मैक के लिए नहीं आती है, तो इस चक्कर में मैकबुक्स को गेम्स के लिए प्रेफर नहीं किया जाता है। MacBook mostly graphic designing, coding, photo video editing, sound designing, 3D animation या प्रोडक्टिविटी के लिए ज़्यादा यूज होती है। बाकी जो इसके लिए अवेलेबल गेम्स है वो आप इसमें खेल सकते हैं, बेस्ट चलती है, कोई दिक्कत नहीं आती है। MacBook में जो दिक्कत आती है वो आती है लैक ऑफ कॉन्फ़िगरेशन की। मतलब अगर आपने जिस कॉन्फ़िगरेशन के साथ इसे खरीद ली उसके बाद आप खुद से इसमें कुछ भी अपग्रेड नहीं कर सकते हैं। जैसे ना तो आप इसके स्टोरेज को खुद से बढ़ा सकते हैं, ना आप इसकी रैम को बढ़ा सकते हैं और ना ही आप इसके जीपीयू को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये सब एक छोटी सी चिप में होता है। तो जब भी आप MacBook परचेज करें तो अपनी कॉन्फ़िगरेशन को अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से पहले ही बना लें, क्योंकि परचेज करने के बाद आप अपग्रेड नहीं कर सकते हैं। अब आ जाते हैं इसके बैटरी बैकअप पर। MacBook का जो बैटरी बैकअप होता है ना वो बेस्ट होता है। आप किसी भी लैपटॉप से जाकर इसका बैटरी बैकअप कंपेयर कर लीजिए, MacBook के जैसा बैटरी बैकअप आपको किसी भी दूसरे लैपटॉप में नहीं मिलेगा। पर जो मेरा 13 इंच वाला मॉडल था उसका बैटरी बैकअप इससे भी ज़्यादा अच्छा था। उसके साथ अगर मैं 4K वीडियो को एडिट करता था तो फुल वीडियो एडिट होने के बाद भी 10 से 20% बैटरी बैकअप बच जाता था। बट इसके साथ मुझे इसे बीच में चार्ज करना पड़ जाता है और इसका कारण है इसकी डिस्प्ले की हाई रिफ्रेश रेट और ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर। वहीं अगर नॉर्मल यूजेस की बात करें तो मुझे डिफरेंस इतना ज़्यादा फील नहीं हुआ। डेढ़ से दो दिन नॉर्मल यूजेस में इसके साथ आराम से निकल जाते हैं। और M2 Pro के बेस मॉडल के साथ 67 वोल्ट का अडेप्टर आता है, जिसके साथ MacBook काफ़ी जल्दी चार्ज हो जाती है। और मैंने एक चीज़ नोटिस की है, एक्चुअल में पता नहीं ऐसा है कि नहीं, पर जब आप MacBook को यूज़ करते हुए चार्ज करते हैं तो ये काफ़ी जल्दी चार्ज होती है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।